हेलो एब्रीवन वेल्कम बैक टू माई चैनल आज हम बनाने जारे डोरेमोन का फैवरेट डोरा केक डोरेमोन के साथ यह हमारे घर के सभी बच्चों को बड़ा पसंद आता है बच्चे जब भी डोरेमोन देखते से खाने की डिमान करते हैं आपको अगर बनाना नहीं है तो यह रेसिपी देखे आप बड़े इजिली से बना लेंगी इसे बनाने के लिए मना तो अंडे के इस्तिमाल कर रहे हैं और नहीं मैदा का जटपट रेसिपी है और उसके आप मैंने एक कप लिया है दूद तो दूद जो हमारी घरों में आता है गाएं काभेस का कोई भी दूद आप इस्तिमाल करें लेकिन दूद फ्रीज का ठंड़ ठंड़ यूज ना करें और नहीं दूद को गर्म कर के use करना है जैसे गरम-गरम दूद डालते हैं वो ना डालें दूद जब आब गरम कर लेते हैं जब वो रूम टेंपरेचर पे आ जाता है वहे दूद इस्तेमाल करें और कच्छा दूद भी इस्तेमाल ना करें तो एक कप गिहों के आटे में एक कप ही दूद लग जाता है थोड़ा सा बसता है अल्मूस दो तिन चम्मच तो थोड़ा थोड़ा करके दूद इसमें डाले और पोरिंग कंसिस्टेंसी का बैटर बना ले देखें बिलकुल ऐसे अब हम इसमें डालेंगे मीठा सोडा तो बे दिखिये यह तो तो दूद बच गया है ऑझागं एक तवा पैन ले ले लेगे अच्छे से घ्रीक लेंगे नोन स्च्क पैन ग्रेस तो भी तो तो भी नहलं से घ्री साचीरव हो क्योंकि हो सकता है तो अब हलका सा घ्रीस कर लेंगे कुमाच लेले या कोई भी एक चममच लेले लें, तो आईडियोओं मैं, किलाना है । र right कोई भी रेके जुड़ाँ और धाला है, र connectionaram आपकोई भिम लताई भी या जाला है, विचुनी दिफके एप शुड़ा बड़ना है, देखिए हम दन के दोडोरा केक एसी बना ले आप को को डोला केकक लिए पूर ऐसे लुए पर ऐसे के अभी मेरा हाथ में देखना यह देखिए मेजरिंग वाला कप लिया है मैंने सबसे छोटे वाला इससे क्या होता है आईडिया मिल जाता है कि आपके जो डोरा केक हैं उनका साइस कैसा रहेगा तो एक एक करके ऐसे डाले और जब ऐसे बबल साएं फिलिप कर दे कच्चा फिलिप बिल्कुल ना करें और ये देखे कलर कितने बढ़ी आया तो ये देखे सारे डोरा केक्स बनके तयार हो गए है कितने बढ़ीया बने हैं इने बनाना बहुत आसान होता है, आपने देखा ही है, जटपट बन गई हैं और बच्चे भी खुश और आप भी खुश कि फटा फट आपने घर में रखी चीजों से ने बना लिया है, आप यह इस पर चॉकलिट स्प्रेड करेंगे, नूटेला जो होता है ना, वो आप स्प अपलाई कर दीजे, डोरा केक के उपर, जटपट आपके डोरा केक बन के तयार हो जाएंगे, और आपके बच्चों को यह बहुत पसंद आएंगे, आई होब कि आपको यह डोरा केक की रेसिपी पसंद आयोगी, सारी वही चीज़े हैं, जो घर में होती है, मैदे का यूज ना करें इसमें, आटे से यह बहुत अच्छा बन जाता है, और जिनके बच्चे कंप्लेंट करते हैं डोरा के खाने की और ममी नहीं बना पाती, उन मम्यों को यह रेसिपी जरूर शेयर करें, और मुझे कॉमेंट बोक्स में लिखके जरूर बताएं कि आपको यह रेसिपी कैसी लगी, पसंद आई तो लाइक को मेंट जरूर करें, थैंक यू फू वोचिंग